नमस्कार साथियों, मैं योगेश Maharia, Maharia Classes के यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः आप सभी लोगों का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। हम बात करें घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005 के प्रावधानों के बारे में। अर्थात घरेलू हिंसा से महिला संरक्षण अधिनियम 2005 में पारित होता है और ये 2005 का अधिनियम संख्यांक 43 है। ठीक है, आगे हम बात करें ये 26 अक्टूबर 2006 को लागू होता है। साथ ही में यदि हम बात करें इस अध्याय, इस एक्ट के अंतर्गत पाँच अध्याय और सैंतीस धाराओं का प्रावधान है। मुख्य रूप से कुछ धाराएं इस प्रकार हैं। धारा तीन घरेलू हिंसा को परिभाषित करती है और इसके धारा पाँच जो है पुलिस अधिकारियों और सेवा प्रदाता और मजिस्ट्रेट के जो कर्तव्य हैं उनका प्रावधान करती है। धारा आठ संरक्षण अधिकारी की नियुक्ति का प्रावधान करती है। धारा नौ संरक्षण अधिकारी के कर्तव्यों और कार्यों का प्रावधान करती है। धारा दस जो है सेवा प्रदाता, धारा ग्यारह सरकार के कर्तव्य, धारा बारह मजिस्ट्रेट को आवेदन, धारा तेरह सूचना की तामील, धारा चौदह परामर्श, धारा पंद्रह कल्याण विशेषज्ञ की सहायता, धारा सोलह कार्यवाहियों का बंद कमरे में किया जाना, धारा सत्रह साझी गृहस्थी में निवास करने का अधिकार, धारा अट्ठारह संरक्षण आदेश, धारा उन्नीस निवास आदेश, धारा बीस धनीय अनुतोष आदेश और धारा इक्कीस अभिरक्षा आदेश और धारा बाईस प्रतिकर आदेश। साथ ही में आज हम बात करेंगे धारा तेईस के बारे में, जो आपके अंतरिम और एक पक्षीय आदेश की आदेश का प्रावधान करती है। तो चलिए क्या प्रावधान करती है धारा तेईस से, क्या सवाल बनते हैं उन्हें हम फटाफट से जल्दी से समझ लेते हैं, टू द पॉइंट. चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करें, हमारी हेडिंग क्या है, धारा तेईस अंतरिम और एक पक्षीय आदेश देने की शक्ति। अंतरिम, देखिए दो प्रावधान है, क्या कहते हैं ये, मजिस्ट्रेट इस अधिनियम के अधीन उसके समक्ष किसी कार्यवाही में ऐसा अंतरिम आदेश जो न्यायसंगत और उपयुक्त हो। देखिए, न्यायालय की कोई भी जो निर्णय होता है, कोई भी जो कार्यवाही होती है वो न्यायसंगत होती है और उपयुक्त होता है, तभी मजिस्ट्रेट निर्णय देता है। ठीक है, तो ये तो एक कॉमन सेंस वाली बात है, इसमें कुछ स्पेशल नहीं है। हमारे सवाल क्या बनने वाला है, यदि मजिस्ट्रेट को यह समाधान हो जाता है कि प्रथम दृष्टया में कोई आवेदन यह प्रकट करता है, ठीक है, वही अब तक हम जो पढ़ते हैं कॉमन चीज, प्रथम दृष्टया यानी कि पहली बार में प्रत्यर्थी घरेलू हिंसा का कोई कार्य कर रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, क्या कर रहा है भाई, घरेलू हिंसा का कोई कार्य कर रहा है या उसने किया है या यह संभावना है कि वह घरेलू हिंसा का कार्य कर सकता है। तो हम बात करें प्रेजेंट भी हो गया, पास्ट भी हो गया और फ्यूचर, तीनों ही कंडीशन को यहाँ पर शामिल किया गया है और इस एक्ट के अंदर तीनों ही जो है कंडीशन को शामिल किया गया है। इससे पहले धाराओं में हम पढ़ चुके हैं, तो आपको याद रखना है पास्ट जो है प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, तीनों कंडीशन को यहाँ शामिल किया गया है। प्रत्यर्थी घरेलू हिंसा कोई कार्य कर सकता है तो वह व्यथित व्यक्ति को ऐसे प्रारूप में जो विहित की जाए, ठीक है, व्यथित व्यक्ति के ऐसे प्रारूप में जो विहित की जाए शपथ पत्र के आधार पर। देखो एफिडेविट, यानी कि हम बात करें शपथ पत्र एफिडेविट के आधार पर यथास्थिति धारा 18, 19, 20, 21, 22 के अधीन प्रत्यर्थी के विरुद्ध एक पक्षीय आदेश पारित कर सकेगा। एक पक्षीय, ठीक है, एक पक्षीय मतलब ये होता है कि एक व्यक्ति के पक्ष में, ठीक है। और यहाँ हम बात करें एक पक्षीय, केवल एक ही पक्ष में जो है यहाँ पारित किया जाता है, और वो कौन है? देखो प्रत्यर्थी के तो विरुद्ध में किया जाएगा और किसके पक्ष में किया जाएगा? व्यथित व्यक्ति के, क्योंकि आपको पता है घरेलू हिंसा के अंदर जो भी कोई जो है आदेश पारित किया जाता है वो किसके पक्ष में किया जाता है? व्यथित व्यक्ति के या उसकी तरफ से आवेदन करने वाले व्यक्ति के पक्ष में ये पारित किया जाता है। लेकिन यहाँ मुख्यतः जो सवाल बनने वाला है पूरी इसके अंदर ये इंपॉर्टेंट है। सवाल कैसे बनेगा मैं बताता हूँ। देखिए कुल ये पांच धाराएं हैं। पहले तो आपसे एग्जामिनर सीधा सवाल पूछेगा कि धारा तेईस का संबंध है तो अंतरिम और एक पक्षीय आदेश देने की मजिस्ट्रेट की शक्ति, ठीक है। दूसरा सवाल ये पूछ सकता है कि धारा तेईस के अंतर्गत कितनी धारा तेईस के तहत कितनी धाराओं के अंतर्गत या कितनी धाराओं के अधीन अंतरिम और एक पक्षीय आदेश पारित किया जा सकता है। तो आपको याद रखना कुल कितनी धाराएं हैं, पाँच। अब अगर वो डिस्क्रिप्शन में पूछ लेता है या आपसे जब ऑब्जेक्टिव टाइप सवाल आते हैं तो ऑप्शन में रहता है अट्ठारह उन्नीस बीस, अट्ठारह उन्नीस बाईस चौबीस, इस प्रकार से। तो आपको याद रखना अट्ठारह से लेकर बाईस तक, अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस और बाईस, पांचों धाराएं हैं। इन पांचों धाराओं के अधीन क्या किया जाएगा, एक पक्षीय आदेश और अंतरिम आदेश पारित किया जा सकता है। और आप सभी को पता है धारा 18 जो है संरक्षण आदेश, धारा 19 निवास आदेश, धारा 20 हम बात करें धनिया अनुतोष, धारा 21 अभिरक्षा आदेश और धारा 22 प्रतिकर आदेश का प्रावधान करती है। सिंपल सा है साथियों। चलिए अगली धारा 24 लेकर उपस्थित होता हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मेरे साथियों।